नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों मैं अजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है। आज हम आपको पढ़ा रहे हैं पिछले पंद्रह सालों से railway में अलग-अलग स्ट्रीम में पूछे गए general awareness, जनरल साइंस के क्वेश्चंस, बाकायदा डेट और एग्जाम ईयर के साथ में क्वेश्चंस दिए हुए हैं। आप उनको पढ़कर चेक करिए कितने क्वेश्चंस आपसे बन रहे हैं, क्योंकि रिपीट अस्सी परसेंट क्वेश्चन होते हैं। तो वीडियो को आप भी पढ़ सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी कर सकते हैं। तो मेरी तरफ से आपके लिए बेस्ट ऑफ लक। अधिक जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक रुकिएगा, मैं आपको और भी जानकारी बताऊंगा इस वीडियो के संबंध में। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कमर्शियल अप्रेंटिस, जिसको सीए परीक्षा सोलह ग्यारह उन्नीस सौ संतानवे को जो आयोजित हुई थी, उसमें railway में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो कंप्लीट करते हैं। पेसमेकर का तात्पर्य क्या है? तो दिल की धड़कन को प्रारंभ करना पेसमेकर का तात्पर्य है। हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन थे? तो हड़प्पा सभ्यता के सर्वप्रथम खोजकर्ता दयाराम साहनी जी थे। जर्मेनियम क्या है? तो जर्मेनियम एक सेमीकंडक्टर है। बिच्छू में विष कहां होता है? तो बिच्छू में विष डंक में होता है। नाच पकने वाले, खाना पकाने वाले बर्तनों में कौन सा लेप चढ़ा होता है? तो नाच पकने वाले अर्थात नॉन स्टिक फ्राइंग पैन में टेफ्लॉन की परत चढ़ी होती है। गोबर गैस में मुख्यतः क्या होता है? तो गोबर गैस में मुख्यतः मीथेन गैस होती है, जिसे आप सी एच फोर से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिरके का मुख्य भाग क्या होता है? तो सिरके में मुख्य रूप से एसिटिक एसिड पाया जाता है। सागरीय खरपतवार सीवीड्स किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो सागरीय खरपतवार आयोडीन का महत्वपूर्ण स्रोत है। प्लास्टर ऑफ पेरिस जमाने के लिए क्या आवश्यक है? तो जल योजन के द्वारा अन्य हाइड्रेट बनाना प्लास्टर ऑफ पेरिस को जमाने के लिए आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब दो हज़ार में हुई कमर्शियल अप्रेंटिस railway की परीक्षा, उसमें पूछे गए क्वेश्चन करेंगे हम। दक्षिण भारत में दांडी मार्च का संचालन किसने किया था? तो राजा जी ने दक्षिण भारत में दांडी मार्च का संचालन किया था। आजादी के संघर्ष के दौरान गांधी जी ने किस क्षेत्र में अवैधानिक नमक बनाया था? तो दांडी में आजादी के संघर्ष के दौरान गांधी जी ने अवैधानिक नमक बनाया था। देश की पूजा ही राम की पूजा है, ये किसने कहा था? तो मदन लाल ढींगरा ने ये बात कही थी, देश की पूजा ही राम की पूजा है। पशु और पौधों की जाति में सबसे अधिक विविधता कहां पाई जाती है? तो उष्णकटिबंधीय आर्द्र वनों में पशु और पौधों की जाति में सबसे अधिक विविधता पाई जाती है।
किसी मृदा का पीएच मूल्य उस विशेष मृदा में किसको मापित करता है? तो किसी भी मृदा का पीएच मूल्य उस विशेष मृदा में अम्ल अंश को मापित करता है। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कौन सा है? तो कोटोपैक्सी पर्वत पर स्थित कोटोपैक्सी ज्वालामुखी विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है। सॉल्टारो कटक कहां पर स्थित है? तो सॉल्टारो कटक सियाचिन हिमनद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। तो ये रहा स्क्रीन के सामने आपके सामने, उत्तरी अमेरिका के तट से गुजरने वाली ठंडी महासागरीय धारा का क्या नाम है? तो उत्तरी अमेरिका के तट से गुजरने वाली ठंडी महासागरीय धारा का नाम लैब्राडोर जलधारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के ध्रुव पूर्व और पश्चिम छोरों में समय का अंतराल कितना है? तो भारत के पूर्व और पश्चिम में समय का अगर गैप देखा जाए तो दो घंटे का गैप है। एक 450 का पूर्ति चक्र क्या प्रदर्शित करता है? तो इकाई लोचदार पूर्ति एक 450 का पूर्ति चक्र प्रदर्शित करता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Assistant master ASM, assistant station master परीक्षा 2002 का यह प्रश्न पत्र है। डोलड्रम क्या है? तो भूमध्य रेखा के आसपास अल्प दाब का क्षेत्र जहां बहुत कम हवाएं तथा समुद्र हैं वो कहलाएगा डोलड्रम। संसद के दो अधिवेशनों के समय में कितने समय के अंतर से अधिक का समय नहीं होना चाहिए? तो छह माह से अधिक समय का अंतराल संसद के दो अधिवेशनों में नहीं होना चाहिए। लोकसभा के निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? तो 25 वर्ष लोकसभा के निर्वाचन के लिए न्यूनतम आयु सीमा है। सियाचिन क्या है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच का हिमनद सीमांत क्षेत्र सियाचिन के नाम से जाना जाता है। गैम्बिट पद किस खेल से संबंधित है? तो गैम्बिट पद शतरंज खेल से संबंधित है। भारत भारती पुस्तक के लेखक कौन है? तो मैथिली शरण गुप्त के द्वारा भारत भारती पुस्तक लिखी गई है। इटली के पुनर्जागरण का कवि कौन है? तो दांते को इटली के पुनर्जागरण के कवि के रूप में जाना जाता है। प्राचीन भारत का वह प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपनाया था, उसका नाम क्या है? तो प्राचीन भारत का वह शासक चंद्रगुप्त मौर्य है, जिसने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था। प्रसिद्ध पुस्तक गीत गोविंद किसके द्वारा लिखी गई है? तो जयदेव के द्वारा लिखी गई है प्रसिद्ध पुस्तक गीत गोविंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में ग्रैंड ओल्ड मैन की तरह कौन प्रसिद्ध हैं? तो दादा भाई नौरोजी ग्रैंड ओल्ड मैन की तरह भारत में प्रसिद्ध हैं। पेट्रोलियम में किसका जटिल मिश्रण होता है? तो पेट्रोलियम में प्रोपेन और ब्यूटेन का जटिल मिश्रण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव में प्लाज्मोडियम का संक्रमण उत्पन्न करता है। तो मानव में प्लाज्मोडियम का संक्रमण मलेरिया रोग को उत्पन्न करता है। पीसा का लीनिंग टावर कहाँ स्थित है? तो पीसा का लीनिंग टावर इटली में स्थित है।
अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो देखिए ये है ईसीआरसी परीक्षा 2005 में जो आयोजित हुई थी, उसमें आए क्वेश्चन। बाकायदा आप डेट सर्च करके भी देख सकते हैं। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स, राज्य हड़प नीति किसने आरंभ की थी? तो लॉर्ड डलहौजी ने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नियम राज्य हड़प नीति का पालन करते हुए शासन किया था। सूर्य की सबसे बाहरी सतह का नाम क्या है? तो क्रोमोमंडल सूर्य की सबसे बाहरी सतह का नाम है। दृष्टि का हाइपरमेट्रोपिया दूरदृष्टि दोष किसके प्रयोग से ठीक किया जा सकता है? तो दूरदृष्टि दोष अर्थात हाइपरमेट्रोपिया उत्तल लेंस के प्रयोग से ठीक किया जा सकता है। 1211 में कुतुबुद्दीन ऐबक के पश्चात दिल्ली का सुल्तान कौन बना था? तो 1211 में कुतुबुद्दीन ऐबक के पश्चात दिल्ली का सुल्तान इल्तुतमिश बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्साई की संधि के साथ कौन सा युद्ध समाप्त हुआ था? तो प्रथम युद्ध समाप्त हुआ था वर्साई की संधि के साथ प्रथम विश्व युद्ध। लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? तो लोकटक झील मणिपुर राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बॉक्साइट किस धातु का महत्वपूर्ण अयस्क है? तो बॉक्साइट एल्यूमिनियम का महत्वपूर्ण अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सेना एकेडमी कहां पर स्थित है? तो भारतीय सेना एकेडमी देहरादून में स्थित है। मुगल शासक जहीरुद्दीन मोहम्मद किस नाम से विख्यात था? तो मुगल शासक जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर के नाम से विख्यात था। संयुक्त पाणिग्राही किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य की अग्रणी का प्रतीक है? तो ओडिसी का अग्रणी प्रतीक है संयुक्ता पाणिग्राही। ये एक व्यक्ति का नाम है, लेडी है संयुक्ता पाणिग्राही। तो ये ओडिसी नृत्य की एक प्रकार से कलाकारा है। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान केंद्र कहां पर है? तो केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान केंद्र चेन्नई में स्थित है। रोहिंटन बारिया ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो रोहिंटन बारिया ट्रॉफी खेल का संबंध क्रिकेट खेल से है। संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। विजयनगर साम्राज्य के खंडहर किस नदी पर स्थित हैं? तो तुंगभद्रा नदी पर स्थित हैं विजयनगर साम्राज्य के खंडहर, तुंगभद्रा नदी के किनारे। राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो छह वर्षों का होता है राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल। कौन सा अभ्यारण्य भारत में एशियाई शेरों का घर है? तो गिर वन राष्ट्रीय पार्क जो कि गुजरात में स्थित है, भारत के एशियाई शेरों का घर कहा जाता है। गुल ए नगमा के लेखक कौन हैं? तो रघुपति सहाय, जिन्हें फिराक भी कहा जाता है, गुल ए नगमा लेख के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य की आंखें स्वस्थ क्रियाशील कौन सा विटामिन से होती हैं? तो विटामिन ए के कारण मनुष्य की आंखों की स्वस्थता और क्रियाशीलता निर्भर करती है। भाखड़ा भांगड़ा किस राज्य का लोकप्रिय नृत्य है? तो भांगड़ा पंजाब का लोकप्रिय नृत्य है। मार्श गैस किसे कहा जाता है? तो मीथेन के लिए मार्श गैस कहा जाता है।
बेकिंग, खाना बनाने में प्रयुक्त होने वाले सोडे का रासायनिक सूत्र क्या है? तो NaHCO3 खाना बनाने वाले सोडे अर्थात बेकिंग सोडे का रासायनिक सूत्र है। भारी जल का आणविक सूत्र क्या है? तो ड्यूटेरियम ऑक्साइड D2O भारी जल का आणविक सूत्र है। जल में सबसे कम घुलनशील गैस कौन सी है? NH3 अमोनिया जल में सबसे कम घुलनशील गैस है। अमोनियम क्लोराइड के जलीय विलयन की प्रकृति कैसी होती है? तो अमोनियम क्लोराइड के जलीय विलयन की प्रकृति अम्लीय होती है। तापमान और दाब की समान स्थितियों के अंतर्गत सभी गैसों के समान आयतन में अणुओं की संख्या समान रहती है, यह किसका नियम है? तो यह एवोगैड्रो का नियम है। ये नियम एग्जाम में पूछे जाते हैं। कमर्शियल अप्रेंटिस गुड्स गार्ड परीक्षा 2006 में जो आई हुई थी उसके क्वेश्चन हम पढ़ेंगे। चीन की सबसे प्राचीन सभ्यता कौन सी है? तो चीन की सबसे प्राचीन सभ्यता है शांग। मिस्र में अबू सिम्बेल का मंदिर किसे समर्पित था? तो भगवान सूर्य को समर्पित है अबू सिम्बेल का मंदिर मिस्र में। मध्यजीवी महाकल्प को प्राचीन काल में कितने मिलियन वर्ष पूर्व होना माना गया है? तो मध्यजीवी महाकल्प को प्राचीन काल में 210 से 70 ईसा पूर्व मिलियन वर्ष पहले होना माना गया है। बंगाल का विभाजन किसके द्वारा किया गया था? तो लॉर्ड कर्जन के द्वारा बंगाल का विभाजन किया गया था। यदि तीन या चार समताप रेखाएं एक बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत हों तो उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें अवतल प्रदेश कहा जाता है। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो ज्योतिबा राव, गोविंद राव फुले जी ने सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी। मैगलन जल डमरू कहाँ स्थित है? तो दक्षिण अमेरिका के दक्षिणी छोर पर मैगलन जल डमरू स्थित है। पिटमय मृदा अर्थात पीट सॉइल्स कहाँ मिलती हैं? तो केरल राज्य में मिलती है पीट सॉइल। नेक्स्ट क्वेश्चन, ध्रुवीय क्षेत्र में हिमरेखा कहाँ स्थित होती है? तो समुद्र तल पर ध्रुवीय क्षेत्रों में हिमरेखा स्थित होती है। भानु अथैया किस रूप में प्रसिद्ध हैं? तो फिल्म डायरेक्टर हैं भानु अथैया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस ग्रह का नाम प्यार की देवी रोमन देवी के नाम पर रखा गया है? तो वीनस का ग्रह का नाम प्यार की देवी रोमन देवी के नाम पर रखा गया है। एवियन इन्फ्लुएंजा किस विषाणु से होता है? तो एच फाइव एन वन से एवियन इन्फ्लुएंजा होता है, जो कि एक वायरस है। राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के नीचे मुद्रित सत्यमेव जयते कहां से उद्धृत है? तो मुंडकोपनिषद से लिया गया है राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के नीचे मुद्रित सत्यमेव जयते को। केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप में कौन सी भाषा बोली जाती है? तो केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप में मलयालम भाषा बोली जाती है।
वाई एम सी ए का विस्तार रूप क्या है? तो young men's cricket association Y M C A का फुल फॉर्म है। हिंद स्वराज के लेखक कौन हैं? तो महात्मा गांधी जी के द्वारा हिंद स्वराज लिखी गई है। जब लाल, हरा और नीला रंग के प्रकाश को करीब करीब बराबर अनुपात में मिलाया जाता है तो परिणामी रंग कौन सा निकल कर आता है? तो उजला रंग निकल कर आता है, लाल, हरा और नीला, या उजला या सफेद रंग भी कह सकते हैं आप इसके लिए। यदि एक सरल लोलक की लंबाई दुगनी कर दी जाए तो उसका आवर्तकाल क्या हो जाएगा? तो सरल लोलक की लंबाई दुगनी कर दी जाए तो आवर्तकाल जो है बढ़ जाएगा। बायोगैस किसका मिश्रण है? तो मीथेन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन सल्फाइड का मिश्रण है बायोगैस। मैग्नेटाइट का रासायनिक सूत्र क्या है? तो F E three O four magnetite का रासायनिक सूत्र है। जब किसी क्षार को लिटमस विलयन में डाला जाता है तो उसका रंग कैसा हो जाता है? तो जब किसी क्षार को लिटमस विलयन में डाला जाता है तो उसका रंग नीला हो जाता है। हार्मोन शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसे जाता है? तो लाल रक्त कोशिकाओं के कारण हार्मोन जो है एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता है। निषेचित अंडाणु में इंप्लीमेंटेशन के लिए गर्भाशय कौन सा हार्मोन तैयार करता है? तो प्रोजेस्टेरोन हार्मोन तैयार करके रखता है। किसी पौधे के कार्बनिक पदार्थ की अधिकतम द्रव्यमान मात्रा किससे आती है? तो मृदा के उपस्थित, मृदा में उपस्थित खनिज से अधिकतम द्रव्यमान की मात्रा किसी पौधे के कार्बनिक पदार्थ में आती है। द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस का रासायनिक नाम ब्यूटेन है। ताजा फूल एवं फल को शीतलन की स्थिति में रखने पर उसका गंध या उनकी खुशबू उसके किस कारण नहीं जाती है? तो ऑक्सीजन ना होने के कारण नहीं जाती है। ताजा फूल या फल को शीतलन की स्थिति अर्थात फ्रिज में अगर आप रखते हैं तो उसकी गंध या खुशबू नहीं जाती है, तो ऑक्सीजन ना होने के कारण ऐसा होता है। पीडियाट्रिक्स में किसका अध्ययन करते हैं? तो पीडियाट्रिक्स में शिशु रोग का अध्ययन करते हैं। असिस्टेंट स्टेशन मास्टर परीक्षा 2007 में आयोजित पूछे गए प्रश्न। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन में किस स्थान पर जाकर बिताए थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने जीवन के अंतिम दिन श्रवण बेलगोला में बिताए थे। फ्रांसीसी राज्य क्रांति कब हुई? तो फ्रांसीसी राज्य क्रांति सत्रह सौ नवासी में हुई। लाल रक्त कण कहाँ बनते हैं? तो अस्थि मज्जा बोन मैरो में लाल रक्त कण बनते हैं। यंग इंडिया पत्रिका किसने शुरू की थी? तो महात्मा गांधी जी ने यंग इंडिया पत्रिका शुरू की थी। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन किस प्रकार होता है? तो अप्रत्यक्ष मतदान प्रणाली पद्धति से राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन होता है। ताप्ती नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? तो मध्य प्रदेश के मुल्ताई नगर के पास से ताप्ती नदी निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति जी करते हैं।
आकाश का रंग किस कारणवश नीला दिखाई पड़ता है? तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण आकाश का रंग नीला दिखाई पड़ता है। पादप कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? तो पादप कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। तांबा और जस्ता मिलाकर कौन सी मिश्र धातु बनाई जाती है? तो तांबा और जस्ता मिलाकर पीतल, ब्रास धातु बनाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए, उसको ठीक करने के लिए किस लेंस का प्रयोग करते हैं? तो निकट दृष्टि दोष दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। यूरोप के खेल का मैदान किसे कहा जाता है? तो यूरोप के खेल का मैदान स्विट्जरलैंड को कहा जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहां पर है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। हाइग्रोमीटर का प्रयोग क्या मापने के लिए करते हैं? तो हाइग्रोमीटर आपेक्षिक आर्द्रता मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। अनुच्छेद पिचासी के अनुसार, 85 के अनुसार संसद के दो सत्रों के बीच का शुद्ध अंतराल किससे अधिक नहीं होना चाहिए? तो छह माह से अधिक का नहीं होना चाहिए। सौर मंडल से सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? बुध ग्रह है। बुध ग्रह के साथ वाले ग्रहों के नाम और बुध ग्रह सूर्य का चक्कर कितने दिन में लगाता है, ये आंसर आपको हमें शेयर करना है। दोस्तों ये था रेलवे स्पेशल क्वेश्चन सेशन। पिछले पंद्रह साल के हम आपको क्वेश्चंस कराएंगे। ये तो आप भी जानते हो, हर साल तो रेलवे के पेपर होते नहीं है। गैप बाय गैप पेपर जो होते हैं, जिस जिस ईयर में रेलवे के पेपर हुए हैं और वो क्वेश्चंस रिपीट होते हैं हंड्रेड परसेंट। मैं आपके लिए इसका सेशन दूंगा, कम से कम नहीं भी तो दो से ढाई हज़ार क्वेश्चन है, हंड्रेड डेढ़ सौ, हंड्रेड डेढ़ सौ करके मैं आपके लिए क्वेश्चंस कंप्लीट कराऊंगा। नेक्स्ट पार्ट अगर आप देखना चाहते हैं तो आप हमसे ज़रूर जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन ऑन कर लें और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लें। हमारे चैनल पर दिन भर में तीन वीडियो अपलोड होते हैं, सुबह छः बजे, सुबह दस बजे और शाम को सात बजे। इन तीनों वीडियोस में अलग-अलग क्वेश्चंस होते हैं जिनको देखकर नोट्स बनाकर आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। पर डे का daily current affairs test paper अगर आप चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे channel all exam guide guru 2.0 को सब्सक्राइब करें। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए आप हमें कमेंट करें, सर्च करें या लिंक शेयर करते हुए आप अपने दोस्तों को भी ये वीडियो बता सकते हैं। साथ-साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अधिक जानकारी दी है, आप वहां से पढ़ते हुए जानकारी ले सकते हैं। किसी भी प्रकार से अगर आपको और जानकारी चाहिए बेझिझक कमेंट करें, हम आपके कमेंट पर रिप्लाई जरूर करेंगे। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। जो क्वेश्चन लास्ट में पूछा है उसका आंसर जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।